Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अपने अपने घरों में अच्छे होंगे। तो आप लोग जान ही रहे हैं विंटर सीजन चल रहा है और इसमें कॉलीफ्लावर यानी कि गोभी जो बहुत अच्छी रहती है। वैसे तो हर सीजन में गोभी मिलती है, लेकिन विंटर की जो गोभी रहती है उसका टेस्ट अलग ही रहता है। तो अगर हम उसे क्रिस्पी पकौड़े बनाना चाहते हैं तो कैसे tricks के साथ बना सकते हैं वो मैं आज अपने तरीके से आप लोग को बताऊंगी और वीडियो को एंड तक देखेंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करेंगे। तो चलिए देखते हैं gobhi k pakode बनाना स्टार्ट करते हैं और लगता है क्या क्या उसके लिए वो भी देख लेते हैं।
तो मैं ली हूँ गोभी जो कि आधा किलो से थोड़ा ऊपर है और ग्राम से मैं कहूँ तो 600 ग्राम ली हूँ। इसको मैं दो बार अच्छे से धो ली हूँ, काट ली हूँ पहले तो मीडियम साइज़ में और उसके बाद दो बार अच्छे से साफ पानी से धो ली हूँ और जालीनुमा बर्तन में मैंने इसे रख लिया है ताकि इसमें ज़्यादा मॉइस्चर वगैरह ना रहे। और इसको हम लोग थोड़ा सा एक बॉयल उबालेंगे क्योंकि गोभी का कच्चापन निकालना भी बहुत ज़रूरी है। आलू वगैरह जैसे बॉईल करते हैं तो हमको ज़रूरत नहीं पड़ता उसका पकौड़े बनाते हैं तो उसको बॉईल करने के लिए, लेकिन गोभी को करना पड़ेगा। तो मैंने गोभी के हिसाब से एक बर्तन में पानी लिया है, उसको मैं गैस में चढ़ा दी हूँ। अब मैं इस पानी में आधा चम्मच से ऊपर थोड़ा सा नमक ली हूँ और आधा चम्मच से थोड़ी सी कम मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी डाली है ताकि गोभी में थोड़ा सा नमक और हल्दी का थोड़ा फ्लेवर आ जाए, क्योंकि गोभी बहुत फीकापन रहता है तो उसके लिए हम लोग को थोड़ा सा ये कर लेंगे तो हमारे जो पकौड़े बहुत अच्छे बनेंगे। अब उसमें थोड़ा सा उबाल आने देंगे, उसके बाद हम इसमें धुली हुई गोभी जो है हम ऐड करते जाएंगे और इसे बस पाँच से सात मिनट बस बॉयल आने देंगे और उसके बाद गर्म पानी में ही इसे रहने देंगे। उसके बाद हम इसे निकालेंगे। तो अभी बॉयल आया नहीं है, मैं इसे इधर उधर कर ली हूँ चम्मच से। अब पाँच मिनट के बाद ही मैंने देखा कि इसमें बॉयल आ चुका है। तो अब मैंने गैस को बंद कर दिया है और गर्म पानी में मैं गोभी को पाँच मिनट रहने दी थी। अब मैं इसको निकाल ले रही हूँ कि गोभी जो है सॉफ्ट हो चली है और इसको ये बिल्कुल टूटी फूटी भी नहीं है। आप लोग देख रहे हो इसका शेप जो है वैसे का वैसा है और ये अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और पक भी गई है। अब मैं इसे इस तरह से जाली वाले चम्मच से निकाल लूँगी ताकि कोई मॉइस्चर वगैरह इसमें ना रहे और इसे ठंडा होने दूंगी। तब तक हम इसमें पकोड़े का घोल तैयार कर लेते हैं दूसरे बर्तन में। तो मैं करीबन डेढ़ कप के जैसा बेसन ऐड करी हूँ। अगर आपको इसमें और ज़्यादा क्रिस्पीपन चाहिए तो बेसन में आप एक से दो चम्मच चावल का आटा भी मिला सकते हैं, उससे भी आपके पकौड़े जो है काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। अब पकोड़े के बैटर में हम लोग फ्रेश हरा धनिया काट के ऐड कर लेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। और थोड़ा सा मैंने हरी मिर्च तीन से चार वो भी मैंने बारीक बारीक काट के ले लिए हैं। उसके अलावा मैं कुछ सूखा मसाला जैसे कि हल्दी पाउडर ली हूँ, हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम है, और नमक ली हूँ टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि नमक गोभी में भी है तो नमक देख के डालिएगा आप लोग। उसके अलावा मैं ली हूँ थोड़ा सा मिर्च का पाउडर, ये भी हाफ टी स्पून के जैसा होगा क्योंकि हरी मिर्चें भी हैं तो बहुत ज़्यादा तीखा ना हो जाए। उसके अलावा मैंने लिया है थोड़ा सा धनिया का पाउडर। उसके अलावा मैंने ली हूँ थोड़ा सा हाफ टी स्पून के जैसे जीरा, अजवाइन है तो अजवाइन भी डाल सकते हैं आप लोग, वो भी काफ़ी अच्छी रहेगी। अब थोड़ा सा मैं मीठा सोडा ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं इसे इंस्टेंट बना रही हूँ और क्रिस्पी अगर आपको बनाना है तो सोडा बिल्कुल आप ऐड करिए, थोड़ा सा ही ऐड करिए लेकिन ऐड करिए। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसमें पकौड़े का जैसा घोल बना लिया है। जैसे हम लोग नॉर्मल bhajiye बनाते हैं उससे मैं थोड़ा सा गाढ़ा करी हूँ क्योंकि गोभी का बनाना है तो गोभी भी इसमें बिल्कुल बाइंडिंग होनी चाहिए, पतला होगा तो बिल्कुल गोभी इसमें बाइंड हो ही नहीं पाएगी। तो इस तरह से मैंने बना लिया है। अब घोल बनाने के बाद पाँच मिनट इसे रहन देंगे और हम देख लेते हैं हमारी गोभी भी ठंडी हो गई है। तो मैंने एक चम्मच मेरे घर में अरारोट का पाउडर था तो वो मैं ऐड कर ली हूँ। अरारोट का पाउडर अगर आप डालेंगे तो जो gobhi 65 और गोभी चिल्ली का जो टेस्ट आता है ना वो इसमें आएगा और बहुत अच्छा क्रिस्पी बनेगा। तो एक चम्मच काफ़ी है, एक चम्मच मैंने इसमें डाल के इस तरह से आगे पीछे करके इसे मिला लिया है। आप चाहे तो चावल का आटा बेसन भी ऐड कर सकते हैं, अरारोट नहीं है तब, मेरे घर में था तो मैंने उसे यूज़ कर लिया। अब देख लीजिए आप लोग गोभी को मैं इस तरह से डिप करते जा रही हूँ तो देखिए ये परफेक्टली बाइंडिंग हो रही है। बस यही बताने के लिए मैंने आपको यही दिखाया है कि देखिए परफेक्टली बाइंडिंग हो गई है, इसका शेप भी वैसे का वैसा ही है, फूल गोभी जैसा ही है इसका शेप। तो अब काफ़ी कुछ मैं इसमें हम लोग को करना ही नहीं है, अब ये करीबन करीबन सब रेडी है। अब हम गैस में तेल चढ़ा लेंगे और उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो गैस मैंने हाई फ्लेम में रखा था, उसके बाद जब मैं पकौड़े डाल रही थी तो उसका फ्लेम मैं मीडियम कर दी थी और मैं वन बाई वन सारे पकौड़े इस तरह से डीप करते हुए डालते जा रही हूँ। और देख रहे हैं आप लोग, बिल्कुल इसको सिम भी नहीं करना है और बिल्कुल हाई फ्लेम में तो इसे करना ही नहीं है, मीडियम हाई फ्लेम पे ही करिएगा। मीडियम फ्लेम पे इसके bhajiye जो है आप बनाओगे। और जब bhajiye थोड़े सेट हो जाए तब आप इसे स्पून से इधर उधर चलाइएगा ताकि ये नीचे से चिपके भी नहीं और अच्छे से ये थोड़े से सेट हो जाए, इसमें कच्चापन ना रहे। तो मैंने मीडियम फ्लेम पे ही पकोड़े को तला है। कुछ कुछ आपको रेड दिख रहा है लेकिन वो जला नहीं है, उसका एक गोभी का जो रेडिशपन है वो है, क्योंकि फोकस भी कम करके मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। तो आप लोग देख रहे हो इस तरह से मेरे नेचुरल तरीके के bhajiye भी आप लोग को समझ में आ रहे होंगे। तो इसमें काफ़ी बड़े बड़े साइज की हो गए क्योंकि मैंने इसको सोडा भी डाला था और पाँच दस मिनट में इसको बैटर को रहन भी दी थी, तो इसकी वजह से ये काफ़ी अच्छा बना है। अब ये करीबन करीबन हो गया है तो अब इसे मैं प्लेट में निकालते जाऊंगी और बाकी के ट्रिप के भी इसी तरह से मैं साथ ही साथ इससे तैयार करते जाऊंगी। तो मैं प्लेट में निकालते जा रही हूँ इसे और बाकी ट्रिप का भी मैं डाल के इसमें करीबन मुझे एक ट्रिप का सात से आठ मिनट लगा है क्योंकि गोभी है और पहले से बॉईल है और मुझे थोड़ा सा इसे पकाना भी है, तो इसलिए हम इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे और गोल्डन ब्राउन ही करेंगे और ज़्यादा इसे डीप ब्राउन नहीं करेंगे, वरना इसमें जो अजीब सा कालापन आ जाएगा जिससे हमारे पकौड़े जो है ख़राब दिखेंगे।
तो इस तरह से मैंने दूसरे ट्रिप के भी इसे डाल लिए हैं और इस तरह से मैं इसे बनाते जा रही हूँ। अगर आप चाहें तो गोभी को क्रश करके भी, कद्दूकस करके भी इसके पकौड़े बना सकते हैं, लेकिन तब वो gobhi k pakode नहीं लगेंगे, वो नॉर्मल bhajiye जैसे ही लगे। उसमें प्याज, धनिया पत्ता, हरी मिर्च, मेथी जैसे भी आपको ऐड करके बनाना है तो बना सकते हैं। गोभी को कद्दूकस करके भी उसके पकौड़े तैयार किए जाते हैं, लेकिन उसमें वो बात नहीं रहती जो इसमें रहती है। और विंटर सीजन में तो gobhi k pakode, पराठे ये सब बनाने ही चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा इसका जायका आता है और ये काफ़ी अच्छी लगती है। तो आप लोग देख रहे हैं दूसरे ट्रिप का भी मैंने इस तरह से उलट पुलट करके तैयार कर लिया है और सभी gobhi k bhajiye जो है मेरे रेडी हो गए हैं। मेरे gobhi k pakode काफ़ी क्रिस्पी बने हैं, तो आप भी इस ट्रिक से अपने घर में एक बार ट्राई करिए। अगर आपको ज़रूर आई होप ये पसंद आएगा। तो सारे ट्रिप्स मैंने फॉलो करके आपको बताए हैं, यही tricks फॉलो करके आप लोग बनाइए। तो सब कुछ मैंने रेडी कर लिया है और आप लोग देख रहे हो कि 600 ग्राम gobhi k bhajiye कितने सारे बने हैं और कुछ कुछ तो मैंने इधर उधर निकाल भी लिए थे। तो आई होप ये आपको वीडियो पसंद आई और आप लोग अपने घरों में ट्राई करेंगे और मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि आपको मेरा तरीका कैसे लगा और आपको मेरी tricks फॉलो करके आपकी gobhi k bhajiye जो है क्रिस्पी बने कि नहीं बने वो भी मुझे बताइएगा। तो देखिए आप लोग उसका शेप भी बिल्कुल चेंज नहीं हुआ है। अब मैं आप लोग को एक आँख इसमें से बताती हूँ, एक आँख बाइट इसमें से निकाल के दिखाती हूँ कि अंदर तक भी देखिए कितना अच्छा पक चुका है और ऊपर से तो काफ़ी क्रिस्पी बना ही है। तो मुझे तो ये बहुत अच्छा लगता है, मैं तो इसको विंटर सीज़न में बिल्कुल बनाती हूँ और कई बार बनाती हूँ। तो आप भी अपने घरों में बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मुझसे शेयर करिए। अगर आप इसके ऊपर से और कुछ ऐसे डाल के खाना चाहते हैं, जैसे कि चाट मसाला, मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, तो आप वो डाल के खा सकते हैं, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी तीखापन रहता नहीं है, क्योंकि गोभी अपने आप में ऐसी चीज़ होती है वो सारे चीज़ों को ऑब्जर्व कर लेती है। तो मैंने तो ऊपर से चाट मसाला डाला है और अगर आपको जो पसंद है आप वो डाल के खाइए। कई लोग सॉस डाल के खाते हैं, चटनी के साथ खाते हैं, जिसके साथ खाना है उसके साथ खाइए। तो मिलते हैं हम लोग अगली रेसिपी में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching my channel and thanks for watching my recipes.